Limited time में अगर Huge Profit हो तो उसे कहते हैं थिक मनी। और अगर आपको भी जानना है कि StockMarket में थिक मनी कैसे अर्न करनी है तो इस एपिसोड को लास्ट तक जरूर देखें। Hey folks, welcome to our channel FinnRebus। आज के एपिसोड में हम short selling डिस्कस कर रहे हैं। Short selling क्या होती है, किस तरह से वर्क करती है, Girte Hue market में हम किस तरह से पैसा बना सकते हैं, किस स्ट्रेटेजी के अंडर हम short selling को अच्छी तरह से एग्जीक्यूट कर सकते हैं, इन सबको डिस्कस करेंगे हम इन डेप्थ। सो स्टार्ट करते हैं। Limited Time में जब हमें ह्यूज गेन होता है तो उसका स्वाद ही कुछ और होता है, और यही स्वाद हमें short selling से मिलती है। Short selling, short selling एक ऐसी स्ट्रेटेजी है जिसके अंडर हम ऐसे stock को भी सेल करते हैं जो हमारे पास है ही नहीं, जिसका पोजीशन ही हमारे पास नहीं है, यानी कि जो हमारे डीमेट में है ही नहीं, हम उसे short selling करते हैं, यानी कि सेल फर्स्ट बाय लेटर। जब बहुत सारे ट्रेडर्स का, in short in a simple sense, बहुत सारे ट्रेडर्स का ये मानना होता है कि पर्टिकुलर जोन में अगर मार्केट आ जाती है तो वो सोचते हैं कि यहाँ से मार्केट नीचे जाएगी, हम ऑलरेडी ओवरबॉट जोन में आ चुके हैं, या फिर उनकी कोई भी सोच हो सकती है, किसी भी रीजन की वजह से अगर उन्हें ये लगता है कि यहाँ से मार्केट नीचे जाएगी तो वो सेल करते हैं उस पर्टिकुलर stock को। और उसके बाद जब मार्केट गिरने लगती है, जब मार्केट बेरिश हो जाती है, तो जब प्राइस उस पर्टिकुलर stock के नीचे आ जाती है, कम हो जाती है, रिड्यूस हो जाती है, तब उस stock को बाय कर लेते हैं, यानी एक ही दिन में ट्रांजैक्शन को सेटल करते हैं, अपनी पोजीशन को Square Off करते हैं, उसे हम कहते हैं short selling. और उस टाइम पे जो पैसा बनता है वो थिक होता है, थिक मनी बनती है। थिक मनी कैसे बनती है? आपने नोटिस किया होगा कि जब मार्केट बुलिश होती है तो हम अगर अपना कोई स्पेसिफिक टारगेट डिसाइड करते हैं कि इस पॉइंट तक अगर पहुंचेगी तब हम एग्जिट कर लेंगे, अगर मार्केट बुलिश होती है तो। लेकिन उस टारगेट तक पहुंचने के लिए मार्केट जब बुलिश होती है तो कैसे चलती है? चलती है, कभी चलती है, फिर करेक्शन होता है, फिर चलती है, फिर करेक्शन होता है, फिर थोड़ा सा सांस लेती है, कंसोलिडेट करती है, साइडवेज जोन में चलती है, फिर कहीं चलती है, फिर रुक रुक के थक थक करके उसकी स्पीड कभी हाई होती है, कभी मोमेंटम आता है, कभी स्लो होता है। तो जब मार्केट बुलिश होती है तो उसकी स्पीड धीरे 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 होती है, सांस ले ले करके, थक करके, ओके। लेकिन जब मार्केट बेरिश होती है तो वो जुप नो डाउट उसमें भी पुल बैक आते रहते हैं, लेकिन as compare to bullish market bearish market का जो स्पीड होता है नीचे आने का वो काफी ज्यादा होता है। इसे हम और इजी समझ समझ सकते हैं जब हम हिली एरिया में चढ़ते हैं, ओके, तो हम चढ़ते हैं तो हमारी स्पीड स्लो होती है क्योंकि ऊंचाई होती है, हम वहां पर धीरे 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 सांस ले ले करके आराम से चढ़ते हैं। लेकिन जब वहीं से नीचे उतरते हैं तो हमारी स्पीड डग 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 नीचे आ जाते हैं। Okay, in a similar sense जब मार्केट बुलिश होती है तो हम धीरे धीरे चलते हैं और जब मार्केट बेरिश होती है तो प्राइसेस धड़ाम से नीचे आ जाती है। उसमें भी पुल बैक्स होते हैं, लेकिन as compare to bullish market bearish market का जो स्पीड होता है वो ज्यादा होता है। तो Limited Time में Limited Time में हमारे ज्यादा पैसे बन जाते हैं, यानी कि Huge Profit हो जाता है। ओके, नो डाउट अगर Huge Profit होता है तो ह्यूज लॉस भी तो हो सकता है, उसके अपने लूप होल्स होते हैं, ये हम आगे डिस्कस करेंगे। ओके, सपोज आपने किसी भी stock को सेल किया थाउजेंड रुपीज में, उसी stock को आपने बाय किया नाइन हंड्रेड एंड फिफ्टी में। ओके, ये जो फिफ्टी रुपीज का डिफरेंस है ये आपका गेन है, ये आपका प्रॉफिट है। ओके, Short Selling से। क्यों Short Selling से? क्योंकि आपने सेल फर्स्ट किया, बाय लेटर किया। जब मार्केट बुलिश होती है तो हम क्या करते हैं, हम लोअर पॉइंट पे बाय करते हैं और हायर पॉइंट पे सेल करते हैं। यहाँ भी सेम सिचुएशन है कि हम कम में बाय कर रहे हैं और सेलिंग हायर प्राइस पे कर रहे हैं, लेकिन डिफरेंस सिर्फ इतना है कि सेल फर्स्ट कर रहे हैं और बाय लेटर कर रहे हैं। यानी कि पहले हम सेल कर रहे हैं, सेल कर रहे हैं ऐसे stock को जो हमारे पास है नहीं, जिसकी पोजीशन हमारे पास नहीं है, और हम उसे सेल कर रहे हैं, और जब उसकी प्राइस नीचे जाती है तो हम उसे बाय कर लेते हैं। जो प्रॉफिट होता है वो हमारा गेन होता है। जो पॉइंट हम बनाते हैं, जितने पॉइंट से मार्केट ड्रॉप होती है वो हमारा पॉइंट होता है, वो हमारा प्रॉफिट होता है। सो, इस तरह से हम Short Selling करते हैं। दूसरी सिचुएशन समझ लेते हैं। ये तो समझ, ये फर्स्ट सिचुएशन है। दूसरी सिचुएशन है अगर हमने सेल किया stock को, ओके, थाउजेंड रुपीज में ही, लेकिन हमारी स्ट्रेटेजी के अकॉर्डिंग प्रॉपरली एग्जीक्यूट नहीं हुआ, मार्केट ने उस तरह से बिहेव नहीं किया। हम सोच रहे थे कि मार्केट यहाँ से प्राइस ड्रॉप होगी, यहाँ से मार्केट और नीचे जाएगी, लेकिन गई ही नहीं, पुल बैक आ गया, मार्केट ऊपर चली गई, हमारी स्ट्रेटेजी बैठी ही नहीं। तो उस सिचुएशन में हमारी जो हमारी जो बाइंग होगी वन थाउजेंड फिफ्टी पे होगी, ओके, और हमें यहाँ पर क्या हुआ, हमें यहाँ पर लॉस हुआ, फिफ्टी रुपीज का, फिफ्टी पॉइंट का लॉस हुआ। सो, इससे क्या समझ में आता है, इससे ये समझ में आता है कि हमारी स्ट्रेटेजी अगर ठीक बैठती है तो हम Short Selling में थिक मनी अर्न कर सकते हैं, लेकिन अगर नहीं बैठती तो हमें क्या होगा, लॉस होने का चांसेस होता है। ठीक है, अगर हम स्टॉप लॉस नहीं लगाते हैं Short Selling में। वैसे तो Short Selling में ही नहीं, स्टॉप लॉस का लीड रोल होता है हर एक ट्रेड में, ओके, लेकिन सिचुएशन कुछ ऐसी होती है कि अगर Short Selling में आपने स्टॉप लॉस नहीं लगाया है, फिर फिर तो एक गलत कदम, पूरी की पूरी सल्तनत खत्म। चलिए ये तो समझ में आता है कि Short Selling में सेल फर्स्ट करना है, बाय लेटर करना है, लेकिन जो चीज हमारे पास है नहीं, हमारे हाथ में जो stock नहीं है, हम उसे बेचेंगे कैसे? इसे हम और इजी सेंस में समझ लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपको एक पर्टिकुलर कंपनी का वॉशिंग मशीन चाहिए, एलजी का वॉशिंग मशीन चाहिए, आपका इस एक स्पेसिफिक मॉडल है, आप शॉपकीपर के पास जाते हो और उसको अपना ऑर्डर प्लेस करते हैं कि मुझे इस मॉडल का वॉशिंग मशीन चाहिए। शॉपकीपर के पास होता नहीं है, तो या फिर वो आपको ये कहते कि मेरे पास नहीं है, या फिर कंपटीशन का जमाना है, वो कहे कि आप बैठिए, आप अपना ऑर्डर दीजिए, बस अभी दो मिनट में आपका, तब तक जूस पीजिए, ठंडा पीजिए, तब तक आपका काम हो जाएगा। ओके, तो वो क्या करता है, वो कुछ ही दूर पे जो शॉपकीपर नंबर टू है उसे फोन करता है या फिर अपने होलसेलर को फोन करता है और कहता है इस पर्टिकुलर मॉडल का, इस कंपनी का मुझे वॉशिंग मशीन चाहिए जिसकी कॉस्ट इतनी है। ओके, सपोज उसकी कॉस्ट फिफ्टीन थाउजेंड होती है, वो ऑर्डर क्या करता है, ले लेता है और वो पंद्रह हजार की वॉशिंग मशीन उस कस्टमर को बेच देता है। ओके, और कहता है कुछ देर में या फिर शाम को या फिर दो घंटे बाद इस पर्टिकुलर एड्रेस पे डिलीवरी हो जाएगी वॉशिंग मशीन की। ठीक, अब थोड़ी देर बाद जब उसका होलसेलर आता है या फिर शॉपकीपर नंबर टू जब एक्चुअल में वॉशिंग मशीन की डिलीवरी देने आता है तो कहता है कि इस पर्टिकुलर वॉशिंग मशीन की प्राइस ड्रॉप हो चुकी है, अब इसकी कॉस्ट फिफ्टीन थाउजेंड नहीं होकर के ट्वेल्व थाउजेंड हो गई है। तो उस शॉपकीपर नंबर वन को थ्री थाउजेंड रुपीज का प्रॉफिट होता है। तो ऐसे में, ऐसे सिचुएशन में शॉपकीपर नंबर वन ने वो चीज भी सोल्ड कर दी जो उसके पास है नहीं और अच्छा खासा प्रॉफिट भी ले लिया। अब इसी सिचुएशन में अगर फिफ्टीन थाउजेंड का वॉशिंग मशीन जो शॉपकीपर वन ने होलसेलर या फिर शॉपकीपर नंबर टू से लिया था, अगर उसकी प्राइस दो घंटे बाद या तीन घंटे के बाद बढ़ जाती, यानी फिफ्टीन थाउजेंड की जगह सेवनटीन थाउजेंड हो जाता, तो उसका लॉस होता टू थाउजेंड रुपीज का। तो ऐसे सिचुएशन में उसने अभी भी Short Selling ही की, अभी भी उसने, अ, अ, वॉशिंग मशीन ही बेची तब जब उसके पास नहीं है, लेकिन ऐसे सिचुएशन में उसे प्रॉफिट भी हो सकता है, लॉस भी हो सकता है। उसी तरह, उसी तरह stock के केस में भी है कि हमारे पास stock नहीं होता लेकिन ब्रोकर के पास होता है। हम ब्रोकर को अपना ऑर्डर प्लेस करते हैं, हम उस पर्टिकुलर stock की Short Selling करते हैं, शॉर्टिंग करते हैं, उस पर्टिकुलर जोन में सेल करते हैं, ऑर्डर प्लेस करते हैं और जब प्राइस नीचे आती है तो हम उसे बाय कर लेते हैं। इन केस, इन केस अगर हम बाइंग नहीं करते हैं, सेम डे में Square Off नहीं करते हैं, तो ब्रोकर क्या करता है, ब्रोकर आपके बिहाफ पे आपकी पोजीशन ऑटोमेटिकली Square Off कर देता है। ब्रोकर का एक स्पेसिफिक टाइम होता है, कुछ ब्रोकर का थ्री फिफ्टीन होता है, कुछ ब्रोकर का थ्री ट्वेंटी होता है। उसके पहले आपको खुद Square Off करना होता है, अदरवाइज आपके बिहाफ पे ब्रोकर्स क्या करते हैं कि आपकी पोजीशन Square Off कर देते हैं। अब उस टाइम पे भले ही उस प्राइस, उस पर्टिकुलर stock की प्राइस बढ़ रही हो या घट रही हो, जो भी प्राइस हो, लेकिन वो Square Off कर देंगे। ओके, और अगर ब्रोकर के हिसाब से वो एग्जीक्यूट भी नहीं होता है तो बाद में उसकी ऑक्शन भी होती है। अब ऑक्शन क्या होता है ये हम आगे आने वाले एपिसोड में इन डेप्थ डिस्कस करेंगे। ओके, चलिए ये समझ में आ गया कि Short Selling क्या होती है, गिरते हुए मार्केट में पैसा कैसे बनता है। लेकिन अब सवाल ये आता है कि किस स्ट्रेटजी के अंडर हम Short Selling कर सकते हैं। हमें कैसे पता चलेगा कि यहाँ से मार्केट डाउन जाने वाली है, यहाँ से मार्केट बेरिश होने वाली है। इसके लिए आपको फॉलो करना होगा प्लेलिस्ट जिसका नाम है टेक्निकल एनालिसिस। ओके, उसमें अच्छे से Short Selling कैसे करनी है, किस जोन में मार्केट बेरिश होगी, किस जोन में बुलिश होगी, कहाँ स्टॉप लॉस लगाना है, कैसे ट्रेड करना है, ये सब इन डेप्थ ऑलरेडी डिस्कस हुआ है। ओके, सो आप उसे फॉलो कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में ऐसे ही किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक आप FinnRebus को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you, thank you so much.